What should be the marks versus percentile graph, expected graph for JEE Main 2025। जो मैंने लास्ट ईयर इस टाइप का जो वीडियो बनाया था, बिल्कुल सेम ट्रेंड बेटा JEE Main 2024 में फॉलो हुआ था। तो जैसा वीडियो बेटा आज मैं बना रहा हूं, सेम ट्रेंड आप मान के चलिए 2025 में भी फॉलो होने वाला है। हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद एकदम मस्त होंगे, जबरदस्त होंगे। मैं हूं आपका सिद्धार्थ सर, आपका मैथमेटिक्स एजुकेटर, और Unacademy JEE यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। बच्चे मुझे प्यार से एमएसएम बाबा बोलते हैं, एमएसएम सर बोलते हैं। और जैसा बेटा आज आप स्क्रीन पे देख पा रहे हो, हम लोग डिस्कशन करने वाले हैं safe score का। क्या है safe score JEE Main 2025 के लिए? वो स्कोर जिसके थ्रू आप JEE Advanced qualify कर सकते हो, JEE Advanced में बैठ सकते हो। वो स्कोर जिसके थ्रू आपको कोई ना कोई एनआईटी में कोई ना कोई ब्रांच मिल जाए एटलीस्ट, और वो स्कोर जिसके थ्रू आप एक टॉप एनआईटी में टॉप ब्रांच को टारगेट कर सकते हो। तो बेटा आज मैं तीन टाइप के स्टूडेंट से इस वीडियो में बात करने वाला हूं। पहला टाइप है वो बच्चे जो कि किसी एनआईटी में टॉप ब्रांच को टारगेट कर रहे हैं, लाइक 99.9 परसेंटाइल वाले बच्चे। 99.9 परसेंटाइल पे बच्चों मोटा मोटा बेटा 1600 रैंक आ जाती है, मतलब आपकी JEE Main में 1600 रैंक होगी अगर आप 99.9 परसेंटाइल बना लेते हो। दूसरा बच्चा कैटेगरी जिसके बारे में मैं बात करने वाला हूं, दैट कैटेगरी इज 99 परसेंटाइल वाली कैटेगरी, क्योंकि भैया 99 परसेंटाइल में इस बार मोटा मोटा, इस बार का मतलब JEE Main 2024 में बेटा 16,000 के अप्रॉक्स रैंक थी। और तीसरा भैया जो है परसेंटाइल वो है देखो 95 परसेंटाइल, क्योंकि भैया जो 95 परसेंटाइल है उसमें एटलीस्ट कोई ना कोई एनआईटी में कोई ना कोई ब्रांच आपको मिल जाती है, आप सिक्योर हो जाते हो एटलीस्ट किसी एनआईटी कॉलेज में पढ़ने के। तो बच्चों आपके साथ जो आज मेजर डिस्कशन होना है वो होना है बेटा what is what should be the marks versus percentile graph, expected graph for JEE Main 2025। इस चीज को बेटा हमें बहुत गहराई से समझना होगा, क्योंकि बच्चों देखो ये जो मार्क्स वर्सेस परसेंटाइल होता है ये देखो तीन चीजों पे डिपेंड करता है। ये जो सेम वीडियो है, सेम टाइप का वीडियो है, ऑब्वियसली एग्जैक्टली सेम नहीं है, मैंने लास्ट ईयर भी बनाया था, ठीक है। तो इस साल जो मैंने लास्ट ईयर इस टाइप का जो वीडियो बनाया था, बिल्कुल सेम ट्रेंड बेटा JEE Main 2024 में फॉलो हुआ था। तो जैसा वीडियो बेटा आज मैं बना रहा हूं, सेम ट्रेंड आप मान के चलिए 2025 में भी फॉलो होने वाला है, ठीक है। अब देखो भैया जो मार्क्स वर्सेस जो परसेंटाइल वाला जो ग्राफ बनता है वो मोटा मोटा देखो तीन चीजों पे डिपेंड करता है। पहला होता है कि सर डिफिकल्टी लेवल पेपर का क्या है। अगर पेपर बेटा बहुत ज्यादा डिफिकल्ट है तो ऑब्वियसली पेपर लो स्कोरिंग हो जाता है, तो कम नंबरों पे हायर परसेंटाइल बनने लगती है। अगर भाई साहब नंबर ऑफ यूनिक कैंडिडेट्स, अगर बहुत सारे कैंडिडेट्स अपीयर कर रहे हैं, बहुत ज्यादा कंपटीशन है, तो बहुत ज्यादा नंबर लाने पे भी परसेंटाइल आपका कम हो सकता है। और तीसरा ऑब्वियसली दुनिया में ट्रेंड बहुत इंपॉर्टेंट है कि पिछले सालों का क्या ट्रेंड रहा है, उसके थ्रू भी हम लोग बेटा गेसवर्क कर सकते हैं कि 2025 का क्या ट्रेंड रहने वाला है, क्या मार्क्स वर्सेस परसेंटाइल का डेटा रहने वाला है।
तो आज के वीडियो में, छोटे से वीडियो में, बहुत बड़ा वीडियो नहीं रख रहा हूं क्योंकि आपको बहुत ज्यादा कोई एनालिसिस की जरूरत नहीं है, बस कुछ साइंटिफिक चीजें, पुरानी चीजों को देखते हुए मैं आपको बताने वाला हूं, जिसके थ्रू आपके दिमाग में क्लैरिटी आ जाएगी कि आखिर कितना स्कोर बेटा टारगेट करना है। इससे पहले बेटा जैसा कि आपको पता है, नीचे एक लिंक दिया हुआ है, 1 सितंबर से 3 सितंबर के बीच में अनअकैडमी का सब्सक्रिप्शन आपके लिए एकदम फ्री कर दिया गया है 7 दिनों के लिए। अगर आपने कल इनरोल कर लिया था तो आपके 7 दिन चल रहे होंगे, आज इनरोल करोगे तो आज से 7 दिन तक अनअकैडमी का पूरा ऐप का सब्सक्रिप्शन, सारे paid live and recorded batches आपके लिए फ्री हो जाएंगे। और कल बेटा इसका देखो लास्ट डे है। अब जैसे बहुत सारे बच्चे मुझसे कल ये बात कर रहे थे, सर अगर आपने फ्री भी कर दिया है तो सर 7 दिनों में हम लोग क्या कर लेंगे। यार देखो, मैं मानता हूं आप लाइव एंड रिकॉर्डेड बैचेस में पूरा नहीं कंटेंट पढ़ पाओगे, पर एटलीस्ट आप एक काम कर पाओगे, क्या आप नोट्स सारे डाउनलोड कर लो। आपके जो भी फेवरेट एजुकेटर्स हैं, जो भी आपका फेवरेट कोर्स है, वहां से सारे नोट्स बेटा जाके आप डाउनलोड कर लो, साथ में सारे डीपीपीस एक्स्ट्रा प्रैक्टिस के लिए डाउनलोड कर लो, और साथ में बेटा एक बार टेस्ट सीरीज जाके देख लो, एक दो टेस्ट दे के देख लो कि एटलीस्ट आप इस ऑल इंडिया लेवल में कहां पे स्टैंड कर रहे हो। और जो भी आपके डाउट्स हैं, अगर डाउट्स नहीं क्लियर हो पा रहे तो देखो 24/7 आपके लिए डाउट सॉल्विंग हम लोगों ने रखी हुई है, जिसके थ्रू आप अपने देखो बेटा डाउट्स क्लियर कर सकते हो। तो जल्दी से अनअकैडमी के ऐप को डाउनलोड करो, उसके बाद बेटा कमेंट, सॉरी वहां पे कोड यूज कर देना जेबीके लाइव, इसी कोड को लगाने के बाद वो सारा आपके लिए फ्री हो जाएगा। और नीचे देखो डिस्क्रिप्शन में भी लिंक है, वहां पे क्लिक करने से आप देखो डायरेक्टली पहुंच जाओगे और आप अनअकैडमी के ऐप को 7 दिनों के लिए पूरी तरीके से बच्चों फॉलो कर सकते हो। अब यह बात करते हैं कि क्या है safe score. तो जैसा मैंने भी आपसे बोला था कि जो आपका मार्क्स वर्सेस जो percentile का जो ट्रेंड है वो मोटा मोटा तीन चीजों पे डिपेंड कर रहा है। उसमें से पहली चीज थी क्या है डिफिकल्टी एनालिसिस। तो मैंने 2019 से बेटा पूरी डिफिकल्टी एनालिसिस लेके रखी है। लाइक 2019 में फिजिक्स का पेपर डिफिकल्ट था, 2020 में मीडियम था, 2021 में इजी, 2022 में मीडियम, 2023 में इजी, 2024 में इजी। कुछ सेट इजी थे और कुछ सेट मीडियोकर थे। मतलब ये मान के चलो आज से लगभग 6 साल पहले ही डिफिकल्ट पेपर आया था, और ये डिफिकल्ट सही बताऊं उतना डिफिकल्ट नहीं था, मतलब कि थोड़ा सा ज्यादा मीडियोकर था, मतलब मीडियोकर टू डिफिकल्ट के बीच में था। तो देखो यार इस साल का जो एक्सपेक्टेड ट्रेंड है इजी टू मीडियोकर ही आने वाला है, फॉर्मूला बेस्ड सवाल आने वाले हैं। तो यार फिजिक्स में इतना टेंशन लेने की बात नहीं है। अगर आप एडवांस अपने दिमाग में टारगेट रख रहे हो कि एडवांस में बहुत अच्छा आपको स्कोर लेके आना है, then obviously जान लगा के बेटा पढ़ना होगा। लेकिन अगर सिर्फ मेंस टारगेट कर रहे हो तो अगर आप बेसिक क्वेश्चंस भी कर लेते हो, पिछले 6-7 साल के पीवाईक्यूज कर लेते हो अच्छे से, उसके सारे फॉर्मूले याद होते हैं, कंसेप्ट दिमाग में होते हैं, तो बेटा आप फिजिक्स में एक अच्छा स्कोर कर लोगे। दूसरा आता है केमिस्ट्री का पेपर आप देख रहे हो, केमिस्ट्री जो आ रहा है वो बेटा एनसीईआरटी बेस्ड आ रहा है। अगर एनसीईआरटी आप सिंसियरली फॉलो कर लेते हो तो केमिस्ट्री में कम स्कोर करना तो एक क्राइम है। केमिस्ट्री में बेटा एक बहुत अच्छा स्कोर बनाया जा सकता है। ऑब्वियसली चीजें याद करनी पड़ेंगी, यहां पे आपका वो ईगो काम नहीं करेगा कि हम चीजें याद नहीं करते, हमसे चीजें याद नहीं करी जाती। भैया जो सब्जेक्ट याद करने वाला उसको याद करना पड़ेगा, जो समझने वाला उसे समझना पड़ेगा। मैथ्स के केस में दोनों चीज होती है, कुछ फॉर्मूले याद करने पड़ते हैं, फिर उनको जाके क्वेश्चंस में अप्लाई करना होता है, बार बार दिमाग को सेट करना होता है कि इस टाइप के सवाल ऐसे होते हैं, फिर जाके भैया मैथ्स होनी स्टार्ट होती है।
मैथ्स की बात करी जाए तो देखो यार पिछले 2019 से ही देख लो, या तो मीडियोकर है या मीडियोकर डिफिकल्ट के बीच में है। जनरली देखो मीडियोकर डिफिकल्ट के बीच में आ रहा है। और मैथ्स का पेपर अगर मैं बोलता हूं डिफिकल्ट है तो let me tell you one thing, maths के पेपर कोई डिफिकल्ट नहीं आ रहा है, ऐसा नहीं कि लोग सोच नहीं पा रहे हैं। मैथ्स के पेपर में बस एक चैलेंज आ रहा है, वो आ रहा है स्पीड का, क्योंकि बहुत लेंदी पेपर आ रहा है। बच्चे वही पेपर घर में कर लेते हैं इजिली, भले वो तीन घंटे में करते हो पर उनसे हो जाता है। तो देखो यार आपको ये ध्यान देना होगा, फिजिक्स में सारे बेटा आपको देखो फॉर्मूले याद करने हैं, उनका बेसिक मीडियोकर क्वेश्चंस प्रैक्टिस करने हैं। ऑब्वियसली अभी टाइम है, आप मीडियोकर तक ही ना बंद जाना। मैं जब मीडियोकर बोलता हूं तो मेरा कहने का मतलब ये है कि अगर कोई बहुत डिफिकल्ट चैप्टर है उसको पूरी तरीके से मत छोड़ देना, उसको एटलीस्ट हर चैप्टर को इतना जरूर कर लेना कि मीडियोकर लेवल के सवाल आप कर लो। अगर केमिस्ट्री की बात करी जाए, ये इजी टू मॉडरेट ही आना है, ठीक है, ये भी बहुत कोई टफ नहीं आना है, तो एनसीईआरटी रीडिंग तो आपके लिए मस्ट है। और मैथ्स में बेटा लेंदी क्वेश्चंस की आपको प्रैक्टिस करनी होगी, क्योंकि मैथ्स का पेपर इजी आ रहा है और इजी पेपर में भी स्कोर करने के लिए ये मान के चलो कैलकुलेशन फास्ट होना जरूरी है, लेंदी कैलकुलेशंस का पेशेंस होना जरूरी है। तो यार इतना आपको ध्यान रखना है, ये तीनों अगर सब्जेक्ट में आपको 2025 के JEE में अच्छा करना है तो पिछले 2019 से लेके जितने अब तक सारे पीवाईक्यूज हैं जरूर लगा के देख लेना। तो ये ध्यान देना, यही जो डिफिकल्ट पेपर है वो आपके लिए मीडियोकर या मीडियोकर से कम हो जाएगा, क्योंकि मिलती जुलती कैलकुलेशन ही हर सेट में बेटा लगभग पूछी जाती है। अब एक चीज की अगर बात करी जाए sir, number of unique candidates, देखो हर साल JEE मेंस में जो लोग अपीयर कर रहे हैं वो बढ़ते ही जा रहे हैं। 2018 में साढ़े दस लाख लगभग स्टूडेंट्स थे, 2019 में साढ़े ग्यारह लाख स्टूडेंट्स थे, 2020 में साढ़े दस लाख के करीब स्टूडेंट थे, 2021 में थोड़े कम हो गए थे बिकॉज ऑफ कोविड, 2022 में भी कम थे बिकॉज ऑफ कोविड, देन उसके बाद में 2023 में फिर से अचानक से देखो भैया 11 लाख स्टूडेंट बैठे थे, जो 2020 से भी ज्यादा था। और 2024 में तो सारे रिकॉर्ड्स टूट चुके हैं, लगभग 15 लाख, मतलब क्लोज टू 15 लाख यूनिक कैंडिडेट्स से। मतलब यार ये मान के चलो कंपटीशन बढ़ता जा रहा है, तो जनवरी वाला जो अप्रैल वाला जो 2025 वाला जो JEE Main होने वाला है, ये आप मान के चलो लगभग 16 लाख भैया कैंडिडेट्स बढ़ने वाले हैं। मतलब आपको ये समझ में आ रहा है कि यार देखो पेपर का पैटर्न तो वैसे ही रहने वाला है जैसे अब तक था, मेन चीज क्या है कि कंपटीशन बढ़ने वाला है। मतलब अब तक जितना आप स्कोर करते रहते थे, प्रीवियस ट्रेंड्स को अगर देखा जाए, जितना स्कोर आ रहा था उसमें उतनी ही परसेंटाइल आने की उम्मीद है, क्योंकि डिफिकल्टी लेवल लगभग वही है, वही सेम है। और लेकिन जो मेन मुद्दा होने वाला है, मेन मुद्दा ये होने वाला है कि कैंडिडेट्स बढ़ रहे हैं। जब कैंडिडेट्स बढ़ते हैं तो कंपटीशन भी ज्यादा हो जाता है, तो आप ज्यादा नंबर लाओगे तब आपका अच्छा परसेंटाइल आएगा, कम नंबर लाओगे तो परसेंटाइल बहुत ज्यादा आपका ड्रेस्टिकली डिक्रीज कर जाएगा। इसके बाद भी अगर प्रीवियस ट्रेंड देखा जाए तो मैं यहाँ पे बहुत बड़ा कोई डेटा लेके नहीं आया, बिकॉज तुम्हें क्या मतलब कि यार यहाँ पे 99.1 कब आ रहा है, 99.2 कब आ रहा है, 94 कब आ रहा है, 93 कब आ रहा है। मेनली देखो बेटा मैंने यहाँ पे तीन परसेंटाइल की बात करी है, 99.9, 99 और 19.9 का मतलब होता है कि भैया टॉप एनआईटी टॉप ब्रांच आपको मिल जाएगी, लगभग 1600 आपकी रैंक आएगी। 99 का मतलब होता है 16000 तक रैंक आएगी, किसी ना किसी अच्छे एनआईटी में एडमिशन मिल जाएगा, ब्रांच का भैया कुछ नहीं कहा जा सकता। और तीसरा 95 परसेंटाइल भाई साहब किसी ना किसी एनआईटी में कोई ना कोई ब्रांच मिल जाएगी। तो ये देखो यार तीन आपके मेन जो स्टूडेंट्स हैं, यही मेन तीन कैटेगरीज है जिसमें चीजों को मैंने डिवाइड किया है। अगर भैया जनवरी 2023 की बात करी जाए, बहुत मेरी बात ध्यान से सुनना, 241 मार्क्स पे 99.9 थे अप्रैल 2023 में 243, जनवरी में भी 241, पर अप्रैल 2024 में देखो 258 मार्क्स पे था। अब यहाँ पे जरा ध्यान देना, जब मैं बोलता हूं कि सर 241 पे 99.9 था, इसका मतलब ये ये नहीं है कि सभी का 241 पे 99.9 था, ये सिर्फ एक एवरेज लिखा है। कुछ ऐसे सेट थे लास्ट ईयर जनवरी 2024 में जिसमें 270 नंबर पे भी 99.9 नहीं बना था, 270 पे भी नहीं बना था, क्योंकि वो पेपर बहुत इजी था, 27 जनवरी 2024 वाला जो पेपर था। तो जब मैं यहां पे ये डेटा लिखा है, ये मैंने एवरेज लिखा हुआ है जितना आपको टारगेट करना है, पर इसको भी फॉलो नहीं करना है, मैं आगे कुछ आपको बताने वाला हूं, उस रेंज को बेटा आपको फॉलो करना है। ऐसे भैया अगर बात करी जाए 99 परसेंटाइल के लिए, <clears throat> 2023 में 173 था एवरेज, अप्रैल में 2023 में 182 था, जैन में 192 था और अप्रैल में 199 मतलब क्लोज टू 200 था। उसके अंदर 95 परसेंटाइल की बात करी जाए, 112 नंबर था 2023 के जैन में, 127 नंबर था अप्रैल में, जनवरी 2024 में 141 मार्क्स था और अप्रैल 2024 में लगभग 150 नंबर था। तो ये थे भैया प्रीवियस ट्रेंड। अब अगर बेटा तीनों फैक्टर को मिला दिया जाए कि डिफिकल्टी लेवल क्या है, दूसरा क्या हुआ डिफिकल्टी लेवल के बाद में यूनिक कैंडिडेट्स ऑब्वियसली बढ़ने वाले हैं, और तीसरा <coughs> प्रीवियस ट्रेंड को भैया मिला दिया जाए, तो देखो हमको भैया मोटा मोटा ये समझ में आता है कि यार safe score का क्या ब्रैकेट हमें रखना है, किस रेंज में हमें स्कोर करने का टारगेट करना है, जिसमें कि अगर आप टॉप एनआईटी में जा रहे हो तो एटलीस्ट टॉप ब्रांच तक पहुंचो, या फिर किसी टॉप एनआईटी तक ही पहुंच जाओ, या फिर किसी ना किसी एनआईटी में कोई ना कोई ब्रांच मिल जाए। ये तीन कैटेगरी आगे बेटा हम डिस्कस सभी करने वाले हैं। उससे पहले यार एक देखो सब्जेक्ट वाइज मैं आपको टारगेट देना चाहता हूं। सर सब्जेक्ट वाइज टारगेट क्या है? <coughs> देखो भाई फिजिक्स इजी आ रहा है, पेपर मीडियोकर आ रहा है, चाहे फिजिक्स जितनी आपको टफ लगती हो, रोटेशन जितना टफ लगता हो, ठीक है, डिफरेंट चैप्टर जितने टफ लगते हो, क्वेश्चन उनसे इजी आ रहे हैं। तो अगर कोई चैप्टर बहुत टफ लग रहा है, जैसा मैंने पहले कहा था, उसको पूरा नहीं छोड़ना है, एटलीस्ट इतना पढ़ लेना है कि अगर उससे फॉर्मूला बेस्ड सवाल आ जाए तो तुमसे हो जाए, जो मेरे ख्याल से तुम्हारे कैलिबर के बच्चे कर सकते हैं। तो यार देखो यार कम से कम 70 नंबर तो बेटा आपको फिजिक्स में लाने ही है, और केमिस्ट्री में देखो कम से कम 70 नंबर लाने हैं। सही सही बताऊं तो एटलीस्ट 80-80 नंबर आपको टारगेट करना है, जो एक पढ़ने वाला बच्चा लेके आ सकता है। ऐसा बच्चा जो रोज पढ़ता है वो भैया कम से कम 80 नंबर तो बेटा आराम से फिजिक्स केमिस्ट्री में स्कोर कर सकता है JEE Main में। अब अगर 80-80 नंबर 160 नंबर आप फिजिक्स और केमिस्ट्री में ले आते हो, मैथ्स का पेपर कितना भी लेंदी हो जाए, अगर आप पढ़ने वाले हो, पेशेंस है, एग्जाम देख के घबराते नहीं हो, तो यार और हाँ इनफ प्रैक्टिस करी हुई है तो कम से कम 50 नंबर तो आप ले आओगे। अगर 50 नंबर भैया ले आओगे तो 160 प्लस 50 कितना होता है, 210 नंबर होता है। तो जैसे प्रीवियस ईयर के भैया अगर मैं ट्रेंड्स की बात करूं तो देखो 250 नंबर पे लगभग बेटा आप 99.9 परसेंटाइल तक भी पहुंच सकते हो, मतलब एक टॉप एनआईटी तक जा सकते हो। और हाँ, अगर कोई शिफ्ट बहुत ईजी हो गया तो ऐसा, तो ऐसा हो सकता है कि, कि 250 नंबर पे 99.9 ना आए, लेकिन 250 नंबर पे 99 से ऊपर ही आ जाएगा, 99.2 या 3 तक पहुंच जाओगे, मतलब एक ठीक इज्जत वाली रैंक ले आओगे, अंडर 10,000 आप रैंक ले आओगे। तो देखो यार safe score में ये तो देखो आपको वादा करना होगा, नीचे प्रॉमिस करना होगा, करियर की कसम है, प्रॉमिस विद दिल कि हाँ सर फिजिक्स केमिस्ट्री को बहुत हल्के में नहीं लेंगे, एटलीस्ट हर चैप्टर में मीडियोकर लेवल तक के देखो क्वेश्चंस हम लोग सॉल्व कर लेंगे, जिसके थ्रू, जिसके थ्रू अगर बहुत टफ चैप्टर से इजी सवाल आ जाए तुम्हारे वो हो जाए और 80-80 नंबर फिजिक्स केमिस्ट्री में ले आओ। अब जैसे भी ये देखो नेक्स्ट बात करते हैं सर, JEE Main 2025 का जो एक्सपेक्टेड जो रेंज है, यहां पे ध्यान से देखना, if you are targeting 99.9 percentile तो भैया देखो 250 से 285 के बीच में बेटा आपको किसी भी तरह लेके आना होगा, तभी बेटा कहीं जाके आप 99.9 के लिए सेफ हो सकते हो। है sir? Yes, because the reason being, reason being वैसे सही बताऊं 245 250 नंबर पे भी आपका 99.9 आ सकता है, लेकिन क्या पता आपकी किस्मत खराब हुई, आप एक ऐसे शिफ्ट में बैठे हो जहां पे पेपर बहुत ईजी है। अगर पेपर ईजी है तो भाई 270 पे भी 99.9 आपका ना आए, ऐसा हो सकता है। पर हाँ, this is the safest zone जिसमें एक आप अच्छे एनआईटी में अच्छी ब्रांच तक पहुंच सकते हो। इससे 250 से कम तो आप फिर सोच ही नहीं सकते। दूसरे टाइप के बच्चे जिनको एक अच्छी एनआईटी में एडमिशन लेना है या फिर किसी पीछे वाली एनआईटी में अच्छी ब्रांच लेनी है, तो यार वो कम से कम 170 से लेके 220 के बीच में टारगेट करो। जब 170 से लेके 120 के बीच में बेटा टारगेट करोगे तब जाके आपका 99 परसेंटाइल सिक्योर होगा और किसी अच्छे एनआईटी में पीछे की ब्रांच या किसी पीछे वाले एनआईटी में एक अच्छी ब्रांच आपको मिल जाएगी। अगर मैं अपने दिल से बात करूं, मैं ये कहूंगा कम से कम बेटा 200 नंबर को टारगेट करो। अगर 200 नंबर टारगेट करते हो तो आप सेफ जोन में हो जाते हो, जब रिजल्ट आएगा 99 परसेंटाइल तो आपको दिखेगा ही। तीसरी चीज आती है कि भैया अगर आपको किसी ना किसी एनआईटी में सिर्फ एडमिशन लेने का सोचना है कि सर किसी ना किसी एनआईटी में एडमिशन मिल जाए, ब्रांच या कुछ भी हो, तो या 140 से ज्यादा ले आना। ये एक ऐसा स्कोर है जो आपको किसी ना किसी एनआईटी तक, किसी ना किसी राउंड तक, आखिरी राउंड तक आपको कोई ना कोई ब्रांच दिलवा देगी। So that was the safe score according to me. And last year मैंने सेम टाइप का वीडियो बनाया था, मैंने आपको बार बार कहा है, जो वीडियो में मैंने बताया था उस लास्ट ईयर, ठीक है ना, बिल्कुल सेम ट्रेंड बेटा फॉलो हुआ था JEE Main 2024 में। तो मैं सही बोल रहा हूं, जैसा यहां बोल रहा हूं वैसा ही ट्रेंड बेटा फॉलो होना है। तो उम्मीद है आप बहुत अच्छे से पढ़ाई करोगे। और जो नीचे जो लिंक दिया हुआ है उस वाले लिंक में क्लिक करके जेबीके लाइव कोड लगा के तुरंत जाके Unacademy का फ्री सब्सक्रिप्शन का आनंद ले लो। बार बार बोल रहा हूं, 7 दिन, यस मैं मानता हूं कि सारे वीडियोस नहीं देख सकते, बट एटलीस्ट सारी डीपीपीस डाउनलोड कर सकते हो, सारे पीवाईक्यूज के सॉल्यूशन डाउनलोड कर सकते हो और अपने फेवरेट एजुकेटर्स के नोट्स डाउनलोड कर सकते हो।
and that will surely gonna help you in future. तब तक के लिए जय बाबा की, जय हिंद, love you all, tata, bye bye.